अजो नमस्कार दोस्तों वेलकम बेक टू आर चैनल आप सभी के स्वागत है दोस्तों आज के इस राइड में मैं आपको डिखा रहा हूं और मैं आपको लेके चल रहा हूँ आज का जो हमारा राइड है दोस्तों यह है नोड़ा एक्सेंशन से एरपोर्ट की तरफ नोड़ा एक्सेंशन से लेके आप गेटर नड़ा वेस्ट और जो चार मूर्ती है चार मूर्ती से शुरूए जो नियर भाई आभी आप देख रहे हमें जो है तो वहां तक का राइड है आज है हमारा तो मैं आपको लेके चलता हूं और दिखाता हूं कि हां इस तरह रास्ते में किस तरह का है वैसे तो आप लोगों ने देखा होगा बहुत साथ सबने गय होंगे आल्मोस्त बहुत लोगों आपने ट्रेवल किया होगा चलेंगे खेंटेस होते हूं करें गलेंदी इसके बाद फिर हम मेरुपलेश करिए चलेंगे एरपोर्ट की तरफ तो चल्य चलते हैं कि क्या है वैसे जो कर देखा जाए तो मोसम जो है ठंड का मोसम तो चली रहा है और उसके से सांद जो है है चंड में जल्दी साम हो जाती है तो साम हो चुकी है और शुरज भगवान जो है वो छुपने वाले हैं चल रहे हैं तो अभी हम जो है हम लोगों ने जो है अभी कि चार मूर्ती को क्रॉस किया है यह जो अपना राइड है चार मूर्ती के पास से सुरूओ के नोड़ा एक्स्टेंशन से अगर हम चल रहे हैं पालम की तरफ तो दिखाते हैं आपको बताते हैं क्या है इसमें किस तरह की ट्रेफिक है यहां पर कैसे रास्ते हैं वैसे तो साम के समय है तो दोस्तों सबको पता ही है और जो लोग यहाँ ट्रेवल करते हैं आज नहीं भी करते हैं कहीं भी अगर साम के समय देखा जाए तो ऑफिस खतम होता है और ट्रैफिक जो है ज्यादा होता है तो मुझे लग रहा है ट्रैफिक अभी भी हमको ज्यादा मिलने का चांस से अब सकता है कम ट्राफिक मिलें लेकिन जैसे हम अपने को ट्राफिक ज्यादा मिलने वाला है कि पिछ सी छी हताई मिलब काधर किन देखा है मिलें 20 किल है और यह आपना प्lor mir और पचास किलो मिटर है तो नियर अबाउट एक गंटा तो लगी जाएगा और साम का समय है ट्राफिक मिलेगा तो अपने को एक गंटा से ज्यादा लगने वाला है मुझे लग रहा है एक से देड़ गंटा के आसपास लग सकता है हमें वहां पहुशने में तो चलते हैं देखते से चल रहे होंगे तो आपको यह ठाने तो फील होगी दोस्तों जैसे कि देख रहे हैं आप कि हम पर्थला व्रीज को जो है पर्थला फ्लाय वर्च इसको क्रॉस कर रहा है और सांदार आप देख रहे हैंगा शूरज की किरने जो चुपने वाली है तो कितना प्यारा सा दर से लग रहा हूं और जैसे हम ग्रेटर नोड़ा वेस्ट से नोड़ा एक्सेंसे से बाहर निकलते हैं तो अपने को पहला जो है पर्थला फ्लाइवर मिलता है तो बढ़ियां है अभी निवली के इंस्ट्रक्ट है सांदार है लाइटिंग वेटिंग सब है और पर्थला फ्ला यह आपको जो है नोड़ा एक्स्टेंशन से और इक्छे अच्छे एट्रैफिक जो है थोड़ा सा जिएदा यहां मॉंव्मेंट रहता है तो दोस्तों नोडा के अंदर जब हम ट्रेवल करते हैं तो आपको ट्रैफिक जो है ना वाइलेट करने वाले बहुत मिल जाएंगे आपको बाइक वाले गारी वाले ट्रैफिक जो है इधर सिधर ब्रेक करते हैं कोई इडिकेटर देगा नहीं लेकिन घुम जाएगा इस तरह की जो है घटना है यहां पर आपको नोडा के अंदर ज्यादा मिलती है आपको दिल्ली में भी है वैसे अगर देखा जाए तो हर जगह ही है है महुत मॉस्टली जगह पे लोग जो है ट्रैफिक वाइलेट कर देते हैं ट्रैफिक दोड़ देते हैं और सब को जल्दी रहती है जाने की क्या कर सकते हैं तो दोस्तों अभी हम आ गया हैं देखिए अगर आप देख पा रहे होंगे आप जैसे की वीडियो में देख रहे हैं हम जो है आज चुके हैं सेक्टर बावन के पास नियर हम और बावन सेक्टर बावन के पास जो है मेट्रो स्टेशन ही है मेट्रो स्टेशन अगर आप नो तो आपको परीचों के तर्फ जाना है तो उस METRO का पकड़ा सकते हैं इवह है तो इसando . मेटर के पकड़ान सकते हैं, कहीं जा सकते हैं, अभी정 है हम हैh Sector permitted स्कॉलन डिखाय हैं मस लग रहे हैं क्या सांदार लग रहा है सुरज बगवान जो है इवनिंग के टाइम होने काड़न तो यह जो है अपना सेक्टर बावन मेट्रों स्टेशन है नोड़ा सेक्टर बावन और हमने एंडर पास कवर कर लिया है इसके बाद दिल्ली में एंटर करेंगे थोड़ा इस तक ऐसे भी ट्रैफिक ज्यादा हो जाता है इस रूट पर अगर सेक्टर बामन से आप सैंटीस तक देखेंगे तो ट्रैफिक ज्यादा रहता है और इस तर्फिक ज्यादा रहता है दस बज़े के बाद रात में दस बज़े के बाद से थोड़ा ट्रैफिक कम हो जाएगा लेकिन आपको इस ट्रैफिक यहां पर मिलना इस वावविक बात है और आपको नोड़ा सेक्टर सैंटीस तक तर ट्रॉफिक बहुत ही मिलेगा वैसे अभी फिर भी कम है देखा जाए तो लेकिन एक घंटे बाद जो है इस पर हेवी ट्राफिक ज्यादा हो जाएगा तो आप देखें होंगे वहां की रोड जो है चोड़ी है लेकिन उसकी कमपरिजन में जो है यहां की रोड जो है नोडा सेक्टर बाउन से लेके 37 तक कि यह जो रोड है नोड़ा वाली यह थोड़ी पतली है और गाडिया जो है लोग रोड पर पार्क करते हैं जो भी जो भी है अगल बगल मार्केट होने के कारण लोग गाड़ी जो है रोड पर ही पार्क करते हैं रोड के एक लैंड जो है रोड का वो तो गाड़ी पार् स्थिरार जाती आती है Tell Allah what is acesso 14 भी इसके बाद अपने सीटी सेंटर आए rewrite safety सेंटर अगर आपको गूमना विर्म गिरना तो नाध टीन सेंटर जा सकते हैं बगड़ में तेक अब को कि हम जो अब City सेंटर क्रोस कर रहे हैं नोड़ा City सेंटर मेट्रो इसको क्रोस कर रहे हैं इसके बाद जो हम अपना गॉलप उर्स मेट्रो सेसन आए गए इसका सेक्टर 37 से हम सीरे दिल्ली में एंटर कर जाएंगे और अपना कोसिस रहेगा कि जब तक ट्रेफिक इंक्रीज हो उससे पहले जादा सर ज्ञाधा डिस्टन्स कणवर कर लिया जाए जादा अगर हम कलेंदी कुंज को पार कर लयते हैं ट्रेफिक इंक्रीज होने से पहले तो अपने को जागा टाइम नहीं लगया कि वहाँ जो है आगे यूदू जगे positivity मिलेगा न Carol Price मिले गालत जील मिलेगा नर्जी अजिश खास गार्श अपस आई-ई-टी के पास आपको औरहे लिट मिलेगा इसके ऐस अगे traffic नहीं मिलेगा क्योंकि अ marry 선se चलेंगे तो ज्यादा हमको ट्रेफिक नहीं मिलेगा तो इसके बाद हमें मेट्राइस्टेशन नहीं मिलेगा क्योंकि लाइन जो है मूड जाती है बहुत कल चली जाएगी आगे मेट्राइस्टेशन से हो के तो नहीं गुजरेंगे हम लेकिन अपने को मिलेगी जो मेजेंटा लाइन है उससे थोड़ा तो थोड़ा दूर तक उसको हम फॉलो करेंगे तो हम आ चुके हैं सेक्टर 37 सामने देख रहे हैं बड़ी से विल्डिंग है लगी बहुत इनों से बन रही है इनकंप्लीट चलरी विल्डिंग है पता नहीं क्या सीन है कि मैं तो जबाने से देख रहा हूं इसको लेकिन वैसे कि वैसे ही है खड़ी है उतना स्ट्रेक्चर त गया ओकर क्रॉस करें तो एक सब्सक्राइब कर लोगैं यहां हर तरफ से गाड़िया आती है आगे से भी गाड़िया मूर्ती हुटइए उत इस लिए अपहले प्रफिक क्रॉस करने तो दो प्ले आसपश लगया मां पर बस खड़ी हो जाती है अट। करने के लिए अगर निकलते हैं वह भी जो प्राइबेट पर संगे गाडिया रहती हो भी खड़ी होती है इसके वहां जो है ज्यादा हो जाता है तो थोड़ा सा दूरी क्रॉस करने में आपको जाए टाइम लग जाता है और थोड़ा सा ट्रैफिक रहा जाता है वहां पर अब ह엇 निकल चुके हैं सेक्टर सेंटीं से अब और अपना जॉ है यह जो आपको फ्री मिलेगा ज्यादा इस प्रेटिक नहीं मिलेगा हम यू मुना क्रोस करेंगे इसके बाद तो वहां तक दू commodity में जैसे यूमना पार करने के बाद जो है टरपिक मिलेगा हम आए अगर ल यहां पर दुकाने लगने लग गई लोग बेशने के लिए तो इसको इसे ट्रैफिक तो लगेगा ही अब देख पा रहे होंगे यहां भी दुकाने लगने शुरू हो गए शुरू-शुरू में जब यह ब्रीज ओपन हुआ था नया ब्रीज बनके तो ऐसा कुछ नहीं था लेकिन धीरे-धीरे वही हो गया फिर से यहां पर लगे लोग उसना कुछ तो उससे थोड़ा सा तह यह तो ही जाता है कि ठोड़ी से रूपती है अगर कोई समान भी रह आ है तो कोई, नहीं कोई रुखी जाता देखने लिए तो थोड़ा सा ट्रैफिक जादा हुए जाता है और रुक सी जाती है, यहां पर भी अगर देखा है सोगर रहता है तो कालेंदी का वह जो एरिया है वह सिगनल है वहाँ पर जो है बहुत ATrim रहता है क्योंकि दौ-3 जगह से इंटरस्रेख्शन रहता है के दो-3 डार्या आती है तो हमेशां आप आप या पर्लिल्स जल्दि है अब मैं ठीन आकटे यहां से रूप कर जाता था बदर बुराट की घर जानासा से लेक्गे जा सकते हैं हुआ है और ऑंडर पास से जा रहा रहा हैं तो ऊंडर पास से भी या के चिस जाएंगे तो तो आगे जाके राइट होते हुए नेरू प्लेस को चले जाएंगे और ओखला की तरफ जाने के लिए में रोड यह है तो अब जो यह जो है बदरपूड को अला जो है अंडर पास है वो खला से डारेक्ट अब कलेंडी को इसको निकाल देती है तो हम जो अभी जो है अंडर पास से होकर गुजर रहे हैं और पास तो है लेकिन जो है इसके रोड डाला है बहुत ही खराब कंडिशन में है रोडी यह कड़े इतने जाधा है इसमें और ये एक साल या दो साल से ऐसे नहीं है मुझे लग रहा है पांक साल से ज्यादा हो रहा होगा और इस रूट की condition इसी तरह है maintenance नाम की कोई चीज नहीं है इस रूट पर गड़े है तो वैसे ही गड़े है आपको गड़े मिलें गई मेंटें को विसको नहीं करगा या एक बार उसको बना देटोक दिन तक चले लेकिन उसा घुछ नहीं करता है अब झाहिए हम अंडर पास से बहार आचुके यह वख्ला इंडस्ट्रील एरिया का इरिया है ऑफ्ला इंडस्ट्रीले एरिया पूरा आपने लेट और रायट दूनों तरब नहीं अनल ओसा बत्ति तो खुल गई चलते हैं यहां से हम राइट ले लेंगे इंडेस्टे पर एरिया के आपको इस एरिया में से सर्विस सेंटर है मैनिटेक्ट्रिंग की कंपनिया है पोड़क्शन से वेयर हाउस है इस एरिया में हर्त रहा कि आपको छोटे बड़े हर्त रहा कि आपको चीजे हैं फैकेजिंग सब कुछ मिल जाएगा यहां पर आपको हम उस एरिया यह तीन से चार किलोमेटर का एरिया है इसके बाद हम फिर में रोड को कनेक्ट हो जाएंगे तो हम उसी एरिया होते हो यह जो है डैंसली पॉपलेटेड एरिया है क्योंकि अगर यहां जुगी जुपडिया भी बनी हुई है जो अगर कर साइध रहते हैं उनके लिए जुपडिया भी बना के रहे रहे हैं रोड के साइड में आपको दुकाने भी हैं चाय की मिल जाएंगी दुकाने खाने पीने की थोड़ी बहुत दुकाने मिल जाएंगे तो उसके वज़े से भी और ट्रैक का मुवमेंट यहां पर रहता है क्युंकि वही कंपनी है म अब बड़ा ट्रक हो गया हर समय आपको मुवमेंट ही मिलेगा यहां पर तो उसके वज़े से भी यहां पर थोड़ी सी गाडियां का मुवमेंट ज्यादा रहता है और साम का समय है तो पब्लिक भी निकलती है रोड पर मार्केट लगे हुए है तो मार्केट के लिए भी पब्लिक आती है रोड पर तो सारे चीज़े हैं उसको यहाँ दोड़ा सा वह है और इस एरिया में उस ताइब का है से दो कीमीटर है, इसके बाद पर जो हम मैं डोड में आजाएंगे, तो फिर से अपने पूर ट्रैफिक जो है ज्यादा अंग फिल हेगा, यहीं तक थो यही तख थोड़ा ज्यादा ट्रैफिक था, इससके बाद से ट्रैफिक जो है थोड़ा कम हो जाएगा, कि यह रास्ता जो मैं रोड को कनेक्ट कर देगा थोड़ा सा कम हो जाएगा कि दोस्तों अभी जो है रात हो चुकी है और बहुत पीछे जो है बहुत ट्रैफिक था नेरू प्लेस के पर इसके कारण मैं आपको दिखाने पा रहा था वीडियो ताकि बहुत टाइम लगे मुझे आदा गेंटा से ज्यादा मुझे लग गया नेरू प्लेस क्रॉस करने में इसलिए मैंने सोचा कि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा सो मैंने ट्रैफिक आपको उसमें दिखाया नहीं और अभी मैं आज रही हुआ हूँ ट्रैफिक से बाहर आया हूँ अभी नेरू प्लेस से बाहर निकला हूँ और मैं अभी थोड़ा सा आगे आया हूँ नेरू और अब है आगे जो आने वाला आपंझाए सारा चाङ दिख रहा है तक बहुत सारा थ्र्फिक मुझे दिख रहा आगे भी मुझे लग रहा है और आगे भी बहूत चछ ट्रैफिक मिलने को अब अभी जो मैं आँ गया हूं वो हो हम खास खास मेधर स्टेशन भी है इंसेक्र भी है इंट Aliga और और कर रहा हूं और यहां भी जू है यहां पर अनल कर और इंत्रचेंज क्राइशन होने के वहत जए तो हम्यान को magnemas कि फ्लाइवर मिलेगा उसके बाद हम एयरपूर्ट वाले फ्लाइवर पर पहुंच चड़ जाएंगे उस पर चैसे चड़ेंगे अपने को ट्राफिक फ्री हो जाएंगे और हम कम समय लगेगा कि मुझे जो और दोस्तों इसी बीच बोल दूँं कि आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर हमारे चैनल प्राप नए है तो कि प्रिप्या हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कि अगर कोई कंप्लेइन हो कोई सजेशन हो तो हमें मेल कर सकते हैं कोमेंट पर दे सकते हैं तो आप बोर्ट पर देख भी रहोंगे कि एयरपोट सीधा एयरपोट द्वारिका गुड़गाओं यहां सीधे हम निकल सकते हैं और देखिए ओड़ क्रॉस करने के बाद जिस पर अभी हम चड़ रहे हैं यह अपने को एयरपोर्ट फ्लाइबर एक कनेक्टिंग फ्लाइबर है जो डायरेक्ट एयरपोट उपर उपर लेकर आप वहां पर कनेक्ट कर देगी तो उसके बाद जो है इस पर भी ट्रैफिक नॉर्मल है और इसके बाद यह फ्लाइबर की जो जो कनेक्टिंग ऐिए फ्लाइबर है उससे हम सीदह को की निखल गें सीदह हब करे आप अजाना चाहिएальный तर्बसंद ब्यार चलिजाेंगे और जो connecting flyover है उसको हम लेंगे तो सीधा एयरपोर्ट की तरफ निकल जाएंगे तब हमको traffic जो है यह यह जो बनाया गया था वो traffic को bypass करने के लिए भी बनाया गया था जिसको सिटी के अंदर नहीं जाना है सीधा ट्रेप एएरपॉर्ट के लिए निकलना है तो उनके लिए काफी अच्छा आइए और इससे बहुत सारा ट्रैफिक भी बच जाता और ट्राइम भी बच जाता आप देख रहे होंगे जैसे एएरपॉर्ट के लिए आपको बहुत यहां से हम लेफ्ट लेंगे और एयरपोर्ट में क्ले सीधे निकल जाएंगे यहां लोग कंफ्यूज हुए आते हैं अला कि एयरपोर्ट भी जा सकते हैं इस रूट से द्वारका के जो जाना है उनके लिए भी सही हो गया है और जो गुर्गाउं जाना चाहरे हैं उनके यह की माइंब राजिन ले का जो जाना को सा चएक बैपास सनाम जाना लेकिन रिखेश जल्यूंद अवर्ट लोडाफिक बिखारा ट्र्रेटेश प्लोड में 28 कि कवजाने मोश्च के किरद्व चैसले को ब्लेखना यह अगय कीश्च का पट्रम पल्धff हैं एक और फ्लाइवर चालू होगा और उससे हम सीदे एरपोट के लिए निकल जाएंगे जो फ्लाइवर दौलख मसे आकर केनेट करती है और है यही सका सीदे घर शीदे घर ढुल गर्गाओं की तरब चले जाएंगे और इयर्पूट के लिए जाना हो, टर्मिल 1 के लिए अगर जाना हो तो हम यहां से लेप्ट चलेंगे तरह लोग और कीम की अपने कौट टर्मिनल1 चलना है यहां से हमने टर्मिनल 1 के लिए चलन रहा है और उस तरफ की जो ट्राफिक जा रही है ईयर्पोर्ट के एरिये में हुए जो होसकता आगले 6 मैने के बाद जो है इसका काम शुरू हो जाए पर को और यहां पर आपको एड़ोर्ट के पास आपको फैसली जो मिलती है वह रिपोट मेर्ट है यहां पर टर्मिल तो आप मेट्रो से भी रीच आउट कर सकते हैं यहां पर प्लस जो है आप जो है अलर्ड पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से भी यहां रीच कर सकते हैं है atham चल रहा है टेमनीफ वन एराइबल की तरफ अपना डेस्टिनेसेंज हैं हम चलेंगे टेमनल वन अराइबल की तरफ यहते में बेद्टिन है हिस अध्वس गए और आगहिए घ्राइआं है दोनों तरफ ए आप राइट साइड में देख रहा होंगे तो यहां जो होटल- depositale है आप अगर आप कभी भी आते हैं यहां पर तो यह राइट शाइड में जो होटल है रहा भी शक्के प्लस अब खाने पिने की चीजिज़ हैं यहां पे और अफसाइड वारा पूरा एयरपोर्ट का एरिया है यह पूरा एयरपोर्ट का एरिया है दोस्तों अभी जो है यहां से यह है एराइवल का है पूरा यह यहां से इंटरम कर सकते हैं ऐसे यह आपको जो है एयरपोर्ट देख रहा है यहां से एराइवल एंट्री होती है यह पूरा campus पूर्छ पार्किघ एरिया है यह तका कि ईएर्पोर्ट का यहां 18 short अपर किशकिशार कच इनृ चब्र चेसे वाल-डख गिर्ट जाईए कि ये मिपी ये यईए फुरा एर्पूर्ट के एरिया अपने टैलिल 1 का ये भी जो है अभी दम लब्क हुआ आपि जो है अभी जो आब बॉट देख रहा हैं यहां जो उधर कंस्ट्रेक्शन कांद चली रहा है और यह पूरा जो एरिया जो है यह पार्किंग है सामने एर्पुट यहां से एक जिक्ठ हो जाएंगे तो जिसको मैं पिक करने आया तो मैं बाहर जाके इसको गाड़ी पार्क करूंगा यह जितना आप देख रहे हैं एलेंटी का वर्क डब्लब्लप्मेंट का चल रहा है यहां पर वर्क वह काम चल रहा है यहां पर दोस्तों मैंने जो आपको दिखाया पूरा एर्पूर्ट का एरिया जो है टर्मियल वन अगर आप पर नोड़ा एक्स्टेंशन से आते हैं टर्मियल वन पर किस तरह से आना है और दुल्ली से होते हुए हम गुजरते हैं बहुत सारे ट्रेफिक आता है तो आज के वीडियो कि तो यहीं तक था और नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर केंट दिखाऊंगा कराई डिखाऊंगा तो आज के वीडियो में यहीं तक आप लोग का बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कि पर हमरे चैनल को साय लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कोई कंप्लेइन कोई सेजेशन हो तो हमें जरूर दे बहुत बहुत धन्नेवाद फिर लाद बहुत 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 भाद बहुत भाद भाद बहुत भादव नहीं हो तो हम प्युता है रिशमान प्युनाभ प्यूड़ करें बहुत रहुत अाल